तो दोस्तों अभी जो है हम लोग लखीसराय आए हुए हैं और यहाँ से कॉल आई हुई है, एक बड़ा Cobra सांप कमरे में देखा गया है। तो चल कर देखते हैं और उसका रेस्क्यू करते हैं।
नहीं उस रूम में।
बाबा रे बाबा।
रूम साफ कर रहे थे, इसी में निकला।
तो क्या हुआ, मतलब कैसे आप लोग कहाँ पर देखे इसको,
यहाँ पर
वहाँ देखे थे, वहाँ
कहाँ पर था?
कोना कोना
अच्छा अच्छा,
इसको उठाया भाई, छोड़ दिया भाई, यहीं निकला, फिर इसे घुस गया, ट्रंक के पीछे होगा।
और घैला टूट गया।
हाँ छोड़ दिया हाथ से, जब देखा तो छोड़ दिया, वो फूट गया। तो
तो बता रहे हैं दोस्तों कि ये जो घैला था, मटका था, इस मटके में ये लोग सफाई कर रहे थे अपने कमरे में। तो इस मटके में जो है Cobra सांप बैठा हुआ था। तो जैसे ही लोगों ने देखा मटके में सांप, तो हाथ से मटका छूट गया और गिरकर मटका टूट गया। और सांप बता रहे हैं कि इधर आ गया है। तो कमरे के हालत आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा इसमें कचरा है, सांप कहीं भी हो सकता है। हमें काफ़ी सावधानी से इसको सर्च करना होगा।
ट्रंक के पीछे होगा।
नहीं नहीं कोई ठीक नहीं।
वो मेरा भाई मानसिक रोगी, किताबें पढ़ते पढ़ते दिमाग उसका खराब हो गया।
अच्छा, वो मतलब मानसिक मानसिक रोगी है।
बीटेक इंजीनियर है, उसी का ही रूम है। हाँ उसको ऊपर भेज दिए, बहुत ज़्यादा दिमाग उसका, उसी का रूम, उसी का रूम साफ कर रहे थे।
और तो दोस्तों बता रहे हैं ये कि इनके भैया भाई जो हैं तो बीटीबी इंजीनियर हैं, बीटेक इंजीनियर हैं और थोड़े से माइंड से वो डिस्टर्ब हैं।
हाँ बीटेक इंजीनियर है, बीटेक बीटेक किताबें पढ़ते पढ़ते दिमाग।
तो उन्हीं का यह कमरा है और काफ़ी ज़्यादा पढ़ाई करते हैं वो, चूँकि थोड़ा सा मेंटल प्रॉब्लम भी है उनको और पढ़ने में हो सकता है एक हैबिट हो जाती है ऐसे व्यक्ति की। तो इनके कमरे में अगर ऐसा सांप था तो खतरा हो सकता था, उनके साथ कभी भी कोई हादसा हो सकता था। तो चलिए, हम्म घड़ा इसमें शायद पानी पीते होंगे आप लोग ना।
यही घड़ा में था, जो घड़ा है ना इसी में, ये वही को कोना रखा हुआ था घड़ा कोना में, पीते तो रूम।
अच्छा, तो अब हम लोग देखते हैं, Cobra की तलाश करते हैं। बता तो रहे हैं कि इस ट्रंक के पीछे वो सांप गया है, लेकिन चूंकि कमरा लगा दिया था इन्होंने तो सांप कहीं भी हो सकता है। क्या है, ऐसे में हमें काफी बारीकी से इसे सर्च करना होगा इस कमरे को। वो रखो, बाहर रखिए इसे।
हम्म छोटा से हटाइए,
इसको इधर खींचिए ना ट्रंक को, ट्रंक को हल्का खींच लीजिए ना, उसमें निकल जाएगा, नीचे होगा उसमें, इसमें नहीं है, ऊपर में है।
हटो हटो हट जा। बहुत बड़ा Cobra है छोटू, उधर जा रहा, उधर जा रहा, देखो बहुत बड़ा। सावधानी। देख रहे हैं दोस्तों, बहुत बड़ा Cobra सांप है, काफी बिग साइज का Cobra है दोस्तों, नाग सांप। और इस तरह से कमरे में बैठा हुआ है, काफी खतरे की बात है। देख सकते हैं दोस्तों कितना बड़ा जहरीला सांप,
बाप रे।
बहुत ही जहरीला सांप है दोस्तों। Cobra इसी को कहते हैं, Indian spectacled cobra. तो चलिए इसे हम लोग लेकर बाहर चलते हैं। काफ़ी एक्टिव है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा एक्टिव है साथियों, काफ़ी बड़ा भी है। घर में एक मेंटल पेशेंट है और उनके कमरे में इतना बड़ा सांप है। ठीक, तो देख सकते हैं दोस्तों, लगभग पचास किलोमीटर दूर आके हम लोगों ने इस कोबरा स्नेक को रेस्क्यू किया है। और घर वालों के लिए काफ़ी बहुत बड़ा खतरा हम कहेंगे, क्योंकि जिस तरह से घर का माहौल था, सामान इधर उधर अस्त व्यस्त था, तो सांप कभी भी कहीं भी छिपा हो सकता था। ऐसे में यदि लोग बेफिक्र होकर अगर चले जाते अंदर तो स्नेक बाइट हो ही सकती थी, जो कि काफ़ी मुश्किल बात है। क्योंकि अक्सर जो है स्नेक बाइट होने के बाद लोग पैनिक हो जाते हैं, जिस कारण से जो है उन्हें पता नहीं होता कि करना क्या है, और ऐसे में जो है उनकी जान चली जाती है। दोस्तों, कभी भी कोई भी सांप काटे, सीधा आप लोग सरकारी सदर हॉस्पिटल जाइए, वहां जाने पर आपका सही ट्रीटमेंट होगा और आपकी जान बचेगी। हम हमेशा अपने वीडियो में ये बात ज़रूर कहते हैं साथियों, क्योंकि लोगों को जानकारी नहीं है। सांप काट ले तो आपको करना क्या है, सीधा अस्पताल जाइए, आपकी जान बचेगी। काफ़ी शाइन कर रहा है यह कोबरा, काफ़ी सुंदर भी लग रहा है देखने में, लेकिन सुंदर भले है, है जहरीला सांप दोस्तों। और भारत देश का एक बहुत खतरनाक सांप है और बहुत चमक रहा है, बहुत शाइन कर रहा है, काफ़ी सुंदर लग रहा है ये सांप। लेकिन आप देख सकते हैं ये अभी भी हमें बाइट नहीं करना चाह रहा। बाइट तभी होती है दोस्तों जब सांप पे आपका पैर पड़ जाए या किसी वजह से सांप का सर, आपकी कोई बॉडी पार्ट सांप के सर के सामने आ जाए, तभी सांप एग्रेसिव होकर बाइट करते हैं। अदरवाइज सांप आपको बाइट नहीं करना चाहते हैं। देख सकते हैं आप। तो आइए अब इसको हम लोग रेस्क्यू करते हैं। तो आपने देखा दोस्तों, अच्छी तरह से हमने इस कोबरा स्नेक को पैक कर लिया।
इसे ले जाकर हम लोग इसके उचित वातावरण में, पर्यावरण में रिलीज़ करेंगे। और दोस्तों, सांपों का पर्यावरण में बचे रहना बहुत ज़रूरी है। भले ये आपके घर में है, लेकिन ये आपको काटने के लिए नहीं आते। ये वैसी जगह रह रहा था जहाँ पर लोगों का ज़्यादा आना जाना नहीं था, हालांकि घर के अंदर था, खतरे की बात थी, हो सकता था कभी घूमने के लिए बाहर निकल जाता तो हादसा हो सकता था। लेकिन फिर भी हम बोलेंगे, अगर सांप दिखते हैं तो उन्हें मारने का प्रयत्न ना करें, उनसे दूरी बनाएं, सतर्क रहें, सुरक्षित रहें, सावधान रहें। मिलते हैं साथियों फिर से अगली बार और स्नेक के साथ। आपका SnakeLover निर्मल कुमार, धन्यवाद। तो आप जब सांप को देखे थे उसके बाद आप लोग का कैसा रिएक्शन रहा था?
सांप देखे पूरा भय भय हो गए, पूरा भय भयभीत हो गए, पूरा डर गए।
डर गए थे आप लोग, घड़ा गिर गया था, टूट गया था और
और घड़ा मेरी मेरी जो मतलब साली है ना, वो घड़ा पकड़ ली थी, फिर घड़ा उसको स्पर्श भी हो गया था सांप।
अच्छा, सांप टच भी हो गया था।
हाँ, तो छोड़ दी। सांप थोड़ा सुस्त था, लगता ठंडी के मौसम में था।
अच्छा अच्छा, हाँ हाँ,
धीरे धीरे उन हम देखे तो हमको देखे, मतलब हम सांप से बहुत डरते हैं गाँव में सांप से।
चलिए।
उसको
सांप से तो डर सभी को लगता है, लेकिन सांप से दूरी रहिएगा।
बहुत ज़्यादा हम मारने का जब चेष्टा करेंगे, हमें हमें कुछ बिगाड़ा नहीं मुझे वो।
हाँ बिल्कुल। और आप जब आप आप जब हमको कॉल किए तो कितना देर में हम आपको सर्विस दिए?
उस रूम को भी साफ कर रहे थे बहुत देर तक, डेढ़ घंटा में।
डेढ़ घंटा में। तो दोस्तों तकरीबन पचास किलोमीटर की दूरी है, हम लोग Munger से आए हैं जी।
आप आगे Munger से आए आप। गूगल पर मैंने देखा कि आपको मतलब हिंदुस्तान का था आपके मतलब न्यूज़ में।
तो अब अगर कभी सांप निकले, आप लोग आसपास में जानकारी फैलाइए थोड़ा कि अगर सांप काटता है किसी को तो सीधा हॉस्पिटल जाएंगे तो उसकी जान बच जाएगी, ठीक है।
जी जी, धन्यवाद।
चलिए चलते हैं जंगल, अब से रिलीज किया जाएगा।